लेकिन मैं सिर्फ अपडेट के बारे में नहीं बताता हूं, बल्कि मैं ये भी बताता हूं कि epfo के द्वारा किए गए अपडेट से पीएफ मेंबर्स को कैसे और क्या फ़ायदा होगा। तो इस अपडेट से क्या फ़ायदा हुआ है और कैसे फ़ायदा हुआ है, आइए जानते हैं आगे वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी डरते हैं किसी और को अपने यूएन नंबर का पासवर्ड बताने से, और अगर किसी को आपके यूएन नंबर का पासवर्ड पता चल जाता है तो आप तुरंत अपने यूएन नंबर का पासवर्ड चेंज करते हैं, इस डर से कि कहीं आपके pf अकाउंट में किसी तरह का कोई फ्रॉड ना हो जाए। इस वजह से अगर आप बार-बार अपने यूएन नंबर का पासवर्ड चेंज करते हैं तो यहाँ आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है कि अब से आप अपने यूएन नंबर का पासवर्ड किसी को भी बता सकते हैं, और अगर किसी को आपके यूएन नंबर का पासवर्ड पता चल जाता है तब भी आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको यूएन नंबर का पासवर्ड चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर epfo ने एक बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट किया है। और इस अपडेट के आने के बाद में अगर किसी को भी आपके यूएन नंबर का पासवर्ड पता चलता है तब भी आपके pf अकाउंट में किसी तरह का कोई फ्रॉड नहीं होगा। तो epfo को अपडेट क्या है और ये अपडेट कैसे आपके pf अकाउंट में होने वाले फ्रॉड को रोकेगा, ये सब जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो दोस्तों, अगर बात करें epfo के नए अपडेट के बारे में, तो अपडेट कुछ इस तरह है कि आपसे जब भी आप अपने pf अकाउंट में यूएन नंबर और पासवर्ड एंटर करके लॉगिन करेंगे, तब pf अकाउंट का होम पेज ओपन होने से पहले आपको एक ओटीपी वेरिफिकेशन करना होगा, जिसमें आपको ओटीपी और कैप्चर कोड एंटर करना होगा। अभी जो ओटीपी आएगा ये आपके उस मोबाइल नंबर पर आएगा जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड और pf अकाउंट में लिंक है। तो पहले मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखा देता हूं कि किस तरह से आपको ओटीपी एंटर करके pf अकाउंट में लॉगिन होना है। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो यहाँ मैं आ चुका हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पर और यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ से हम अपना यूएन नंबर और पासवर्ड एंटर करके अपने pf अकाउंट में लॉगिन होते हैं। तो अब मैं अपना यूएन नंबर और पासवर्ड एंटर करता हूँ और pf अकाउंट में लॉगिन होता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ साइन इन पर क्लिक करता हूँ तो अगला पेज ऐसा आ जाएगा। अब यहाँ आप ध्यान से समझिए कि होगा क्या। देखिए, जब हम अपने pf अकाउंट में लॉगिन करते हैं तब हमें यूएन नंबर के साथ में पासवर्ड एंटर करना पड़ता है। उसके बाद अब यहाँ पर epfo ने अपडेट कर दिया है कि जैसे ही आप अपने pf अकाउंट में लॉगिन करेंगे वैसे ही आपको ओटीपी एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद ही आप अपने pf अकाउंट में लॉगिन कर पाएंगे। और जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताया था कि ओटीपी आएगा आपके उस मोबाइल नंबर पर जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड और pf अकाउंट में लिंक है, यानी कि आपके खुद के मोबाइल नंबर पर आपको ओटीपी मिलेगा। वो ओटीपी आपको यहाँ एंटर करना है, फिर कैप्चर कोड एंटर करना है, उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आप अपने pf अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे।
तो ये है वो अपडेट जिसे मैंने आपको बताया है, लेकिन मैं सिर्फ अपडेट के बारे में नहीं बताता हूं, बल्कि मैं ये भी बताता हूं कि epfo के द्वारा किए गए अपडेट से पीएफ मेंबर्स को कैसे और क्या फ़ायदा होगा। तो इस अपडेट से क्या फ़ायदा हुआ है और कैसे फ़ायदा हुआ है, आइए जानते हैं आगे वीडियो में। तो अगर बात करें इस अपडेट से होने वाले फ़ायदे के बारे में, तो देखिए इस अपडेट के आने के बाद हमारा एक डर तो खत्म हो चुका है, और वो डर ये था कि अगर किसी को हमारे यूएन नंबर का पासवर्ड पता होता था तो पीएफ मेंबर्स को ये डर होता था कि कहीं वो pf अकाउंट में लॉगिन ना हो जाए और हमारे pf अकाउंट में किसी तरह का कोई फ्रॉड ना कर दे। वैसे इस अपडेट के आने से पहले भी अगर किसी को यूएन नंबर का पासवर्ड पता होता था तब भी वो हमारे pf अकाउंट में सिर्फ लॉगिन ही कर सकता था, हमारे pf अकाउंट में वो किसी तरह का कोई फ्रॉड नहीं कर सकता था। लेकिन पीएफ मेंबर्स को डर तो फिर भी होता ही था। तो अब इस अपडेट के आने के बाद अगर आपके यूएन नंबर का पासवर्ड किसी को पता भी है तो वो व्यक्ति आपके pf अकाउंट में आपकी परमिशन के बिना लॉगिन नहीं कर पाएगा, क्योंकि pf अकाउंट में लॉगिन करने के लिए ओटीपी एंटर करना पड़ता है और ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पर। तो जब आप ओटीपी नहीं बताएंगे तो कैसे कोई आपकी परमिशन के बिना आपके pf अकाउंट में लॉगिन करेगा। और जब भी कोई व्यक्ति आपकी परमिशन के बिना आपके pf अकाउंट में लॉगिन करने की कोशिश करेगा तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ जाएगा और आपको ये पता लग जाएगा कि कोई आपके यूएन नंबर के पासवर्ड का इस्तेमाल करके आपके pf अकाउंट में लॉगिन कर रहा है। तो ये फायदे हुए हैं epfo के इस नए अपडेट से। और इस अपडेट से हुआ यह है कि पीएफ मेंबर्स के साथ होने वाले फ्रॉड के चांसेस को अब epfo ने लगभग खत्म ही कर दिया है। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों epfo का ये नया अपडेट आपको पसंद आया होगा और ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।